हेलो दोस्तों तो ये है T V S Apache R T R one sixty four V special edition जो कि वाइट कलर में है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है बाइक। तो इसका अभी हम review करते हैं तो अभी review यहाँ पे हो नहीं पाएगा तो काम करते हैं हम ये बाइक ख़रीद लेते हैं पहले। तो उसके बाद हम जो है इसका बाहर ले जाके हम video बनाएँगे। तो अभी हम चलते हैं अभी पेपर वर्क करने के लिए बाइक ख़रीदना है। तो अभी हम ये और ब्लैक कलर दोनों बाइक अभी हम ख़रीदेंगे तो दोनों ख़रीद कर भी हम आपको ले चलते हैं इसका video बनाने के लिए। हेलो दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज है हमारे पास T V S Apache R T R one sixty four V special edition. Special edition में दो कलर आती है, दोनों हमारे पास है, जो कि आप देख सकते हैं सामने एक ब्लैक कलर है, मैट ब्लैक, और एक है वाइट कलर। दोनों ही स्पेशल कलर मतलब स्पेशल एडिशन के अंदर आती हैं। और अगर आप नॉर्मल लेंगे तो नॉर्मल में आपको ना ही मेट ब्लैक मिलेगा, ना ही वाइट कलर मिलेगा। तो आपको अगर वाइट कलर चाहिए तो आपको स्पेशल एडिशन लेना पड़ेगा। तो अभी हम चलते हैं वाइट कलर का review करते हैं, क्योंकि मेट ब्लैक का review हम पहले ही कर चुके हैं। तो चलते हैं अब हम वाइट कलर का review करने। तो आप सामने से देख सकते हैं फुली एलईडी डीआरएल है इसमें, मतलब कि एलईडी हेडलाइट भी है, उसी के साथ साथ तो चाबी हमारे पास है। तो अभी हम चाबी लगा के आपको दिखाएंगे हेडलाइट इसका। तो आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये पूरा फुली Naked bike है, नेक्ड sports bike. तो चाबी हम लगा देते हैं अभी। तो आप चाबी लगाएंगे तो इसमें जो होता है इसका एलईडी डीआरएल जल जाता है और मीटर का जो लाइट है वो भी जल जाता है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका, यहाँ पे ये जो सारे मतलब पॉइंट्स है सभी हम आपको बताएंगे अभी एक एक करके जो भी है इसमें। तो चाबी लगाते ही आपको हाई अपाचियन करके लिख के आता है। बाकी यहाँ आप देखेंगे इसके जो एलईडी डीआरएल हैं वो जल रहे हैं अभी। और इसका ऊपर मीटर देखेंगे तो यहाँ पे नंबर प्लेट लगता है और आप यहाँ पे एक आफ्टर मार्केट वाइजर भी लगवा सकते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे आप इंडियन फ्लैग और मेट ब्लैक इसका मीटर मतलब साइड का कॉलर आता है हेडलाइट का, और साइड में इसका फेयरिंग जो है वो वाइट कलर का आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे यहाँ स्मार्ट एक्स कनेक्ट का लोगो मिल जाता है जो कि यहाँ पे लगा हुआ है वाइट और ब्लू कलर में। और साइड से ये जो है मतलब इंडिकेटर्स जो हैं पहले नीचे आते थे, अब वो ऊपर लग गए हैं, क्योंकि नीचे लगे रहते तो वो साइड टैंक में छूते थे पहले। और यहाँ पर आप देखेंगे मडगार्ड जो है, मडगार्ड में TVS रेसिंग का बैजिंग आ जाता है। बाइक थोड़ा गंदी है क्योंकि अभी हम बहुत दूर से चला के ले आ रहे हैं इसको। और यहाँ पर देखेंगे आप वो फोर्क का प्रोटेक्टर लगा हुआ है इसमें, ताकि जो धूल मिट्टी से वो बचाए रहे और फोर्क की मतलब लाइफ बढ़ाने के लिए होता है। यहाँ सामने में देखेंगे यहाँ पे सी एट का टायर मिल जाता है। हालांकि ब्लैक वाले में जो है TVS का टायर मिलता है, लेकिन इसमें सी एट का लगा है। नब्बे नब्बे सत्रह का एलॉय व्हील मतलब एलॉय व्हील मिल जाता है इसमें। और सुपर मोटो एबीएस मिल जाता है इसमें, सिंगल चैनल एबीएस के साथ आ जाता है। ट्यूबलेस टायर्स आते हैं इसमें, रेडियल टायर्स होते हैं, जो कि टायर के पैटर्न जो है दोनों बाइक के डिफरेंट है।
साइड में देखेंगे यहाँ पे इंजन गार्ड देखने को मिल जाता है, जिसमें हाइपर एज का बैजिंग और इसका ग्राउंड क्लियरेंस का बात करें तो 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस होता है। साइड से आप बाइक देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और एग्रेसिव दोनों लगती है। यहाँ पे आपको Apache का बैजिंग मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर का इसका इंजन मिल जाता है। बाकी इसका हेड जो है वो रेड कलर रेड पेंटेड होता है, क्योंकि ये रेसिंग बाइक है, इसलिए इसको रेसिंग फिनिश देने के लिए रेड हेड कर दिए हैं। बाकी सामने आप टैंक के साइड में देखेंगे तो यहाँ पर जो है एयर इंटर करता है और बाइक के हेड पे जाके खुलता है, ताकि बाइक का हेड जो है ठंडा रखे, मतलब ब्लैक पिस्टन इसका जो होता है ठंडा रखता है। बाकी एयर कूल्ड इंजन के साथ आ जाता है। 1200 सौ एमएल का इसमें मोबिल ऑयल पड़ता है, जिसकी कीमत भी हम आपको बता दें सात सौ निन्यानवे रुपये का होता है वो इसका ऑयल। बाकी साइड में पैटर्न आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे जो है रियर डिस्क ब्रेक आ जाते हैं इसमें। बाकी फुट रेस्ट इसमें जो है काफ़ी अच्छे क्वालिटी के लगे हुए हैं, एल्युमिनियम के होते हैं। बाकी इसमें जो बुलअप मतलब पुल अप वो साइलेंसर जो होता है इसका चेंज कर दिया गया। पहले डुअल बैरल आते थे, अब सिंगल बैरल कर दिया है स्पेशल एडिशन में। बाकी आप नॉर्मल जब लेंगे तो उसमें जो है उसमें भी यही आता है। किसी किसी बाइक में आप देखेंगे अभी भी डुअल बैरल मिल जाता है, क्योंकि अभी उस दिन हम नॉर्मल एडिशन मतलब नॉर्मल इसकी बाइक ला रहे थे जो स्पेशल एडिशन नहीं होती, उसमें जो है डुअल बैरल एग्जॉस्ट था। बाकी यहाँ पे देखेंगे इसके जो टायर्स होते हैं ये भी सी एट जूम का टायर होता है। बाकी टायर साइज का हम बात करें तो इसमें हम दिखाते हैं अभी आपको। यहाँ पे <clears throat> ट्यूबलेस टायर्स होते हैं, काफ़ी चौड़े टायर्स हैं। टायर साइज यहाँ पे लिखा हुआ है इसका 130 70 और 17 का टायर साइज होता है इसका। रेड कलर के अलॉय व्हील मिल जाते हैं, फ्रंट ब्लैक रहेगा और रियर रेड कलर का अलॉय व्हील होता है। अगर आप ब्लैक कलर वाले मतलब मेट ब्लैक की बात करें तो उसमें दोनों जो अलॉय व्हील्स हैं रेड कलर के, अभी आपने देखा जैसा कि। बाकी वह R T R one sixty four V का बैजिंग मिल जाता है। सीट जो है इसका रेड और ब्लैक पैटर्न में मिलता है। रियर में आप देखेंगे तो एलईडी टेल लाइट मिल जाता है, सीट लॉक मिल जाता है। और यहाँ पर देखेंगे जो लोहे के प्लेट होते हैं उससे जो है मड गार्ड सेट किया गया है। बाकी साइड में और पीछे रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। इंडिकेटर्स जो है काफ़ी छोटे हैं जो कि हैलोजन है, बाकी एलईडी नहीं है लेकिन तब भी अच्छे लगते हैं इसके जो इंडिकेटर्स होते हैं। बाकी आरटीआर का बैजिंग पीछे मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है इस साइड आपको फुटरेस्ट मिल जाता है और सारी गार्ड मिल जाता है, इसको सारी गार्ड कहते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ वेट का दिया गया है, मतलब टायर प्रेशर के लिए कितने पर्सन्स पे कितना टायर प्रेशर होना चाहिए।
और आप देखेंगे जो sports bike होते हैं वो हमेशा ओपन चेन आते हैं। ओपन चेन इसलिए आते हैं ताकि अगर बाइक का इन केस चैन टूटता है तो ये जो है बाहर निकल जाए, उसे में उलझे ना, नहीं तो एक्सीडेंट हो जाता है। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे जो इसका मतलब गियर लीवर है, बाकी रियर फुटरेस्ट था, इसमें स्लीपर क्लच आ जाता है, मतलब आप विदाउट क्लच दबाए आप गियर लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पे ये जो है इसका टैंक है, जो टैंक होता है ये बारह लीटर का होता है, प्लास्टिक कवर होता है इस पे, अंदर जो फ्यूल टैंक होता है वो लोहे का होता है। बाकी रेड और वाइट कलर में इसमें जो इसके ग्राफिक्स होते हैं। बाकी इस साइड भी ब्लैक, मेट ब्लैक काफ़ी गंदी है, इसके भी ग्राफिक्स उसके जैसे सेम होते हैं। बाकी वाइट के जगह जो ग्राफिक है इसमें ब्लैक हो जाता है, क्योंकि वाइट में वाइट दिखेगा नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा, तो दोनों ने आपको दिखा दिया। बाकी यहाँ R T F I race tuned fuel injected engine इसका मतलब होता है। 180 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस होता है इसमें। और ऊपर की तरफ इसमें देखेंगे इसका जो फ्यूल टैंक ओपन करने का है वो साइड में थोड़ा दिया है, सेंटर से हट के। चाहते थे बीच में दे सकते थे, लेकिन साइड में दिए थोड़ा डिफरेंट लुक देने के लिए इसमें। यहाँ पे बटन्स देखेंगे, यहाँ पे पास लाइट मिल जाता है, एडजस्टेबल क्लच लीवर मिल जाता है आपको, जो काफ़ी अच्छा है। बाकी यहाँ पे हेडलाइट का यहाँ आई बटन मिल जाता है आपको। बाकी ये रहा इसका इंडिकेटर्स, ये हॉर्न। इस साइड आपको राइड मोड बटन मिल जाएगा, इंजन किल स्विच मिल जाएगा और हेडलाइट ऑन करने का बटन मिल जाएगा। बाइक तो लगभग हमने आपको पूरा दिखा दिया। अब हम बात कर लेते हैं इसके mileage की। तो ये सैंतालीस का mileage देती है कंपनी का कहना है, लेकिन हम मानते हैं पैंतालीस का mileage देती है। इंजन टाइप जो है single cylinder four stroke oil cooled और S O S C fuel injected engine होता है इसमें। हेडलाइट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे दो और ऊपर अपर डिपर दोनों होते हैं इसमें। बाकी इसमें सी एट के टायर्स हैं, टायर पैटर्न आपने देखा, और ये रहा है टी वी एस टायर्स। तो आपको कौन सा टायर अच्छा लगता है, मतलब देखने में भी, और कौन से टायर ज़्यादा अच्छे लगते हैं वो आपको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप टी वी एस टायर्स लिखा हुआ देख सकते हैं। बाकी इसमें जो है सी एट जूम टायर्स आते हैं। बात करते हैं हम इसके इंस्ट्रूमेंटल कंट्रोल के, तो ये ब्लूटूथ कनेक्टेड फीचर के साथ आ जाता है, जिसमें आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे चाबी ऑन करके फिर से दिखाते हैं। ऊपर तरफ रेड कलर का आरपीएम लिमिटर होता है ये, और यहाँ पे मोड बटन ये और इस साइड सेट बटन। यहाँ बीच में आपको मीटर मिल जाता है, इस तरफ फ्यूल का, ऊपर टैकोमीटर, और बीच में जो है आपको average स्पीड दिखा हुआ दिख रहा है। बाकी engine check light, ABS light यहाँ पे ये रहा, मतलब लाइट जो होता है फ्लैश लाइट। बाकी फ्यूल का यहाँ पे, और ये है इंडिकेटर्स। न्यूट्रल लाइट आपको दिख रही होगी, ऊपर आपको ब्लूटूथ ब्लिंक करता हुआ दिख रहा होगा। बाकी trip A, trip B, trip F और रेंज कितना होता है और average हाई स्पीड मोड भी इसमें दिखाता है। उसी के साथ साथ टाइम भी यहाँ इस साइड दिखा है, जीरो टू सिक्सटी कितने टाइम आपको लगते हैं, और रेस अर्बन स्पोर्ट मोड, तीन मोड इसमें आ जाता है। average स्पीड बताता है, जैसे कि आपने कहीं पे कहाँ गया तो आपकी average स्पीड कितनी रही होगी ये बताता है।
तो रेन अर्बन स्पोर्ट मोड तीनों यहाँ से स्विच होगा। यहाँ पे आप बटन दबाएँगे तो वहाँ पे स्विच होता रहेगा। रेन पहला आएगा, दूसरा अर्बन आएगा, तीसरा स्पोर्ट। सबसे ज़्यादा पावर इसमें स्पोर्ट मोड में मिलेगा और mileage सबसे ज़्यादा आपको अर्बन मोड में मिलेगा। तो अभी हम चलते हैं इसका, पहले तो हम आपको राइडर दिखा देते हैं। ये है राइडर ब्लू कलर। तीन बाइक हमने लाया था तो ये तीनों बाइक ये जो है blue colour Apache four V edition मतलब स्पेशल एडिशन, ब्लैक और वाइट दोनों है। तो अभी हम चलते हैं इसके इंजन और पावर की बात करते हैं। तो पावर की बात करें तो seventeen point five five P S का पावर नौ हज़ार दो सौ पचास आर पी एम पे और टॉर्क जो है fourteen point seven three N M का टॉर्क ये जनरेट करता है। Zero to eighty nine point eight second, एक सौ छियालीस के जी का कर्व वेट, दो सौ सत्तर एम एम का फ्रंट डिस्क, दो सौ एम एम का रियर डिस्क इसका होता है। तो बाकी ये सब इसके इंजन के बारे में रहा। इस बाइक की अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो ये आती है एक लाख तिरसठ हज़ार के। तो अभी हम चलते हैं इसका एग्जॉस्ट साउंड सुनाने के लिए। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं बाइक। बाइक स्टार्ट है अभी। तो अभी हम थोड़ा इसका थ्रॉटल इंक्रीज करके सुनाते हैं आपको। तो ये रहा इसका एग्जॉस्ट साउंड। तो अगर आपको ये video अच्छी लगी है तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बाकी मिलते हैं आपसे एक और नए video में, जो कि पता नहीं शायद स्कूटी का हम बनाए अगला video T V S Ntorq का। तो मिलते हैं हम जल्दी।